हेलो मेरे दोस्तों, welcome to my channel. So आज की इस वीडियो में AKTU के कुछ दिशा निर्देश आए हुए हैं, क्योंकि दिशा निर्देश देना उनको इसलिए ज़रूरी पड़ गया है क्योंकि जो मॉक टेस्ट हुए हैं, जो आपने रिव्यू दिया है या डेटा दिया है, जितने भी फ़ोटोज़ लीक हुए हैं वाइवा सोशल मीडिया पर, तो उसकी वजह से AKTU ने दिशा निर्देश दिए हैं। क्या दिशा निर्देश हैं जान लेते हैं, जो जिसे बोलते हैं इंस्ट्रक्शंस। तो इंस्ट्रक्शंस क्या हैं AKTU के, वो सारे पता हो जाएं ताकि आप भी अपना कोई ऐसी हरकत ना करो जो आप UFM में पड़ जाओ, जिसकी वजह से आपका साल बर्बाद हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा ताकि एक मोटिवेशन मिल जाए लाइक से कि हाँ कितने लोगों ने वीडियो को वॉच किया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसा कि AKTU की तरफ से जो सर्कुलर आया हुआ है वो doctor A P J Abdul Kalam AKTU university की तरफ से 2021 4740 इसका नंबर है। आप देख सकते हैं सर्कुलर में जाकर, 8 जुलाई को रिलीज़ हुआ था कल। सो, जो विषय है हमारा सब्जेक्ट है वो रेगुलर एंड कैरी ओवर दोनों के लिए, रेगुलर एंड कैरी ओवर के लिए ऑनलाइन मोड कराए जाने के हेतु दिशा निर्देश के संबंध में है, ठीक है। तो यहाँ पर एक बात और है कि आप वीडियो देखो लंबी होने वाली है, और क्योंकि यहाँ पर जैसा कि दिख रहा है कि बहुत ज़्यादा है दिशा निर्देश, ठीक है। तो अगर आप नहीं देखना चाहते हो तो मत देखो, क्योंकि आप जाकर डाउनलोड करके उसको आराम से पढ़ सकते हो, लेकिन यहाँ पर हम थोड़ा डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर बात करते हैं कि साइबर कैफ़े में भी जाकर दे सकता है बंदा, और किसी भी संस्थान में, मतलब आपके पास कोई भी संस्थान हो वहाँ पर जाकर दे सकता है। आप अपना आधार कार्ड, आईडी प्रूफ और अपना कॉलेज की आईडी और जो ई कार्ड है वहाँ जाकर दे सकता है, साइबर कैफ़े में जाके दे सकता है, छात्र और छात्राएं दोनों, और वो भी अपने घर से दे सकता है। तो मैक्सिमम अपने घर से देंगे। फिर बात आती है पहला नंबर जो है कि यदि आपके पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है तो वह परीक्षा प्रारंभ होने से पूर्व इंटरनेट की सुविधा प्राप्त कर ले या सुनिश्चित कर ले। जब आप परीक्षा दे रहे हो तो किसी अन्य व्यक्ति की को आपके परीक्षा कक्ष में प्रवेश करने की कोई अनुमति नहीं होगी। तो एक शांत रूम ढूंढें ताकि कोई आपके जो आप फेस कैम करेंगे जो भी करेंगे तो उसके अंदर कोई भी ना आए। और इवन आगे भी बहुत सारे ऐसे इसमें इंस्ट्रक्शंस हैं जिसमें आपको वो जो प्रॉक्टर है वो देख सकता है कि पूछ सकता है कि आप चारों तरफ का रूम टूर करो, ठीक है, क्योंकि आपकी परीक्षा प्रॉक्टर्ड है और ऑनलाइन यानी पर्यवेक्षक के देख रेख में होगी, ठीक है। तो आप इंटरनेट तो मस्ट है, जब ऑनलाइन है तो इंटरनेट से ही कनेक्टेड हो गए। दूसरा कहते हैं कि कमरे जो कमरे और परीक्षा स्थल का प्रकाश इतना उज्जवल होना चाहिए कि स्क्रीन पर आपका चेहरा स्पष्ट दिखाई दे, ताकि दिन के उजाले जैसा सामान माना जाए। ओवरहेड लाइटिंग की को प्राथमिकता दी जाएगी, और यदि ओवरहेड लाइटिंग उपलब्ध नहीं है तो प्रकाश का सोर्स अपने पीछे होना चाहिए ताकि अध्ययनरत छात्र छात्राएं जो हैं घर, साइबर कैफे, किसी भी संस्थान में उपस्थित होकर कैमरे वाला मोबाइल, लैपटॉप या आदि कंप्यूटर इत्यादि से कनेक्ट हो सकते हैं।
ठीक है। और जो कनेक्शन होगा, जो भी मतलब आप मोबाइल लैपटॉप लेके जाओगे तो वहाँ के माध्यम से आप चाहो तो मतलब उनसे इंटरनेट ले सकते हो कॉलेज से। और कैमरा माइक्रोफोन अनिवार्य होना चाहिए, दोनों चीज़ कैमरा एंड माइक्रोफोन दोनों अनिवार्य होना चाहिए। और कैमरा तो मस्त है कि अनिवार्य होगा ही होगा। माइक्रोफोन का ये है इशू कि आप जो माइक्रोफोन ले जाओगे वो कहीं बीच बीच में सुन सकते हैं आपकी आवाज़ को, ठीक है। तो माइक्रोफोन और दोनों चीज़ें अनिवार्य होना ज़रूरी है, ठीक है। और छात्र ऑनलाइन परीक्षा में प्रतिभाग नहीं करेगा कोई, ठीक है। यानी कि अगर आपके पास ये चीज़ें नहीं है, ऑनलाइन इंटरनेट नहीं है और कैमरा माइक्रोफोन नहीं है, तो वो फिर रहने दे पेपर देने को, ठीक है। वो प्रतिभाग नहीं, यानी कि अवेलेबल नहीं हो सकता है पेपर देने के लिए, ठीक है। तो तीसरा आपका निकल के आता है, ये रहा। तीसरा कहता है कि आपको साफ कुर्सी मेज़ पर बैठना है, कोई गंदी कुर्सी मेज़ पर मत बैठ जाना, ठीक है। और हम्म तो वो भी देखा जा सकता है। और आपकी जो डेस्क है उस पर क्या कहते हैं, कॉपी पुस्तक इत्यादि नहीं होना चाहिए। रफ कार्य हेतु सादा paper, pen, pencil, scale, eraser इत्यादि रख सकते हो। सादा पेपर रख सकते हो, पेन रख सकते हो, पेंसिल रख सकते हो। आपकी डेस्क या स्थिति को प्रॉक्टर अवलोकन हेतु कह सकता है कि आप अपने मतलब कि एक दिखाओ। और प्लस एक नॉन प्रोग्रामेबल कंप्यूटर जो आप ये कैलकुलेटर सॉरी कैलकुलेटर यूज़ करते हो जो, वो आप रख सकते हो और वो भी प्रॉक्टर की देखरेख में रहेगा, मतलब दिखा सकते हो कि मैं कैलकुलेटर ही यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। और फोर्थ नंबर पे यदि आपके पास मेज़ और दीवार में कोई लेखन नहीं होना चाहिए, मतलब आगे पीछे कुछ ऐसा नहीं है लिखा होना चाहिए। जो कमरा है या परीक्षा स्थल है यथासंभव शांत होना चाहिए। और संगीत और टेलीविज़न, जैसे एक वीडियो आई थी जिसमें बगल में संगीत सुन रहा था और इधर पेपर दे रहा था, तो वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें हमने खुद उनको बताई हैं कि ये नहीं होनी चाहिए, जबकि आपने गड़बड़ कर दी है। फॉर्मल, आपको फॉर्मल परिधान में रहकर मैं मतलब परिधान मतलब यानी कि आपको फॉर्मल ड्रेस पहनकर ही बैठना है। ऐसा नहीं है कि कुछ भी मास्क लगा लो या फिर पेंटेड कर लो चेहरा या फिर कुछ उल्टा सीधे हरकतें मत करना, नहीं तो यूएफए में फंस गए तो फिर झेल जाओगे, ठीक है। तो वीडियो आई थी, आप देखे थे, जिसमें क्या कहते हैं कुछ लोगों ने अनुशासित व्यवहार अनुशासित व्यवहार किया था जिसकी वजह से फंसे थे। तो वही इंस्ट्रक्शंस निकल के आ रहे हैं कि आपको क्या क्या अब नहीं करना है, ठीक है। अब बात करते हैं कि हमारे जो पेपर होगा उसमें जो सारी परीक्षाएं होंगी वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगी और ऑनलाइन मोड पर कराई जाएंगी, ये तो पता है। 50 क्वेश्चन होंगे, 90 मिनट होंगे, एक 30 घंटे का होगा, ठीक है। कोई नेगेटिव मार्किंग, मार्किंग नहीं होगी और प्रत्येक प्रश्न सिर्फ एक, एक ही सही उत्तर होगा, मतलब एमएसक्यू नहीं होगा कि बहुत सारे क्वेश्चन सही हो, एक ही क्वेश्चन होगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में एक आंसर ही सही होगा, ठीक है। दसवां निकल के आता है कि ऑनलाइन परीक्षा हेतु आपको उचित स्पीड इंटरनेट यानी वन एम बी पर सेकेंड की one M B per second speed चाहिए ही चाहिए, ठीक है। क्योंकि इंटरनेट बहुत ज़्यादा, देखो यहाँ पर लिखा उचित स्पीड वाला इंटरनेट प्रयोग करना होगा। समस्त विद्यार्थियों को इंटरनेट का एक वैकल्पिक व्यवस्था भी रखनी होगी। किसी असुविधा से बचने के लिए आवश्यक है कि उचित इंटरनेट फिर यहाँ पर की व्यवस्था तैयार होगी, ठीक है। अगर छात्र इंटरनेट किसी कारणवश 15 मिनट या उससे ज़्यादा देर तक बाधित रहता है तो इंटरनेट सही होने पर पुनः परीक्षा में शामिल होने तो दिया जाएगा, लेकिन पर ध्यान रहे ऐसी स्थिति में उसके द्वारा अभी तक अनुत्तरित जितने भी प्रश्न और विकल्प हैं उनका क्रम परिवर्तित कर दिया जाएगा। मतलब ये नहीं है कि वही क्वेश्चन मिल जाएगा, वो जम्बल्ड फॉर्म में तुरंत हो जाएंगे, ठीक है। अगर 15 मिनट के तक देखा जाए कि 15 मिनट के बाद में वो ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर डिटेक्ट करेगा कि 15 मिनट बाद आ रहे हो, तो आपको पेपर तो देने को मिलेगा, लेकिन जो आपके क्वेश्चंस हैं वो चेंज हो जाएंगे, इधर उधर चले जाएंगे और क्वेश्चन के जो अंदर जो आंसर्स हैं वो भी ऊपर नीचे हो जाएंगे, ताकि ऐसा ना हो कि आपने 15 मिनट आपने रेस्ट लिया और सब चीज़ लिख के तुरंत यहाँ पर कर दिया, ठीक है, तो वो पॉसिबल नहीं है। और परंतु ध्यान रहे कि ऐसी स्थिति में परिवर्तित हो सकता है और इन अनुत्तरित प्रश्नों में वे प्रश्न भी हो सकते हैं जिनको छात्र ने देखकर विवेचना हेतु छोड़ रखा है और परीक्षा शुचिता बनाए रखने के लिए यह निर्णय लिया गया। परीक्षा मतलब सही रहे, सही तरीके से हो, तो इसीलिए यह निर्णय लिया गया। तो मस्ट भी है कि आप पहले इंटरनेट के एक अच्छे इंटरनेट की व्यवस्था करो और हो सके तो जहाँ पर आप जा रहे हो साइबर कैफ़े में वहाँ पर भी बात कर लो। और आगे आने वाले में तो मैं ये बताऊंगा कि आपको कौन सा कैमरा वैमरा लेना चाहिए ताकि आप बेस्ट मतलब कम स्पीड में ज़्यादा अच्छा दे सकें। अ, फिर बात करते हैं 11 नंबर है ऑनलाइन परीक्षा प्रारंभ हेतु 30 मिनट पूर्व लॉगिन करना होगा, ये मेन है, ठीक है। 30 मिनट यानी आधे घंटे पहले करना होगा। और ऑनलाइन परीक्षा हेतु एक पैंतालीस मिनट के पश्चात ही प्रश्न ऑटो सबमिट हो जाएगा, यह प्रावधान रहेगा। मतलब एक पैंतालीस, बहुत लोगों को डाउट होगा कि एक पैंतालीस में यानी कि वन में ये इतना मिनट होगा, लेकिन ये एक घंटा पैंतालीस है, जिसमें से एक थर्टी तक ये आपको घंटे मिलेंगे, ठीक है, यानी नाइन्टी मिनट्स हो गए, ये घंटे मिलेंगे और प्लस पंद्रह मिनट आपको सबमिट करने का ऑटो सबमिट हो जाएगा। मतलब पंद्रह मिनट बाद तो ऑटो सबमिट हो ही जाएगा। अगर पंद्रह इन पंद्रह मिनट में आप कुछ कर सकते हो या फिर देख सकते हो या फिर आप सबमिट कर देते हो तो बेटर है, ठीक है, नहीं तो वो पंद्रह मिनट बाद ऑटो वन फोर्टी फाइव मिनट बाद सबमिट हो जाएगा, ऐसा इन कह रहा है। फिर थर्टीन है, अभी थर्टीन तो ऑनलाइन यूज़र के ऊपर है कि आपको यूआरएल आईडी और यूज़र आईडी और पासवर्ड कहाँ से मिलेगा, ये हमने प्रीवियस वीडियो में बता दिया। अगर वो नहीं दे, वो क्या कहते हैं, देख लेना जाके, और कहाँ से अपडेट करना है वो भी वीडियो आ जाएगी, और कहाँ से देखना है कि कैसे है, मतलब कि हमारा सही है कि गलत है, वो भी वीडियो मैं कवर कर दूंगा, ठीक है। फिर बढ़ते हैं आगे की तरफ, ये तो पिछला ही है जो आया था। अब बात करते हैं कि आपका जो सॉफ्टवेयर है वो प्रत्येक छात्र को चार से पाँच बार फोटोग्राफी क्लिक करेगा, तो जिसके लिए एआरपी पोर्टल के माध्यम से मिलान कराया जाएगा और फोटोग्राफ के उसके विद्यालय के संस्था को वेरीफाई कराया जाएगा। मतलब ऐसा नहीं है कि आप किसी और को बैठा दो तो उसकी अगर फोटो खींच गई तो आपके कॉलेज की में जब वो फोटो जाएगी और पूछा जाएगा कि हाँ ये वही बंदा है कि नहीं है या बंदी है, तो उसमें क्या होगा, अगर कॉलेज मना कर देता है या वेरीफाई डिक्लेयर नहीं करता है तो उसमें क्या है कि आपकी मतलब आप सोचोगे कि मेरा सब सब तो सही है, लेकिन फिर वहाँ दिक्कत में पड़ जाओगे, ठीक है। ईमेल आईडी और पासवर्ड सही कर लेना, ये तो आपको मैं भी पता होगा, जितने लोगों को नहीं पता होगा कमेंट करके बताना, तो मैं बता दूंगा कि कहाँ पर ईमेल आईडी और पासवर्ड देखा जाता है। और हाँ, छात्र अपनी आईडी लेकर ज़रूर बैठना, ठीक है, ये नहीं कि उस टाइम पर आप ढूंढ रहे हो, अपनी आईडी ज़रूर लेके बैठना। कॉलेज आईडी मिलती है तो कॉलेज आईडी लेना है, क्योंकि आपको फ़ोटो में दिखाना पड़ेगा, ठीक है, वहाँ फ़ोटो में सामने दिखाना पड़ेगा। और छात्र जो है एडमिट कार्ड दिखाई देगा, या यदि कोई त्रुटि होती है, मतलब इलेक्ट्रॉनिक ही होगा, मतलब आपके मोबाइल पर ही या फिर आपके कंप्यूटर पर ही दिखेगा, तो उसे क्या कहते हैं कॉलेज से बता सकते हैं और वहीं पर दिए गए हुए अवगत करा सकते हैं। मतलब आपको वो बटन मिलेगा जिसकी मदद से आप अपने चीज़ों को बता सकते हैं। कार्यदायी एजेंसी द्वारा परीक्षा देने हेतु विशेष तकनीकी जानकारी उपलब्ध कराई जाएगी। आपको ये सारी चीज़ें जो भी होगी वो जो भी एजेंसी ने लिया है वो सारी चीज़ें बताएगी, ठीक है। और लास्ट बचा हुआ है, मैं भी देखते हैं कितने इंस्ट्रक्शंस हैं, पेपर दे रहे हैं कि इंस्ट्रक्शंस ही फॉलो। ओके, तो 14 कहता है यदि छात्र ऑनलाइन सेमेस्टर परीक्षा में किसी तकनीकी या स्वास्थ्य अपरिहार्य है और अन्य किसी कारणवश सम्मिलित नहीं हो पाते हैं तो ऐसे छात्र विश्वविद्यालय द्वारा छात्र हित के दृष्टिगत कोरोना महामारी की स्थिति में सामान्य होने के उपरांत पूर्व वर्षों की भांति आगामी सेमेस्टर की रेगुलर परीक्षा के साथ लिखित परीक्षा में एक विशेष अवसर के तो ये एक निकल के आता है कि मतलब आप अगर इस बार पेपर नहीं दे पाते हो तो कोरोना दृष्टिगत कोरोना महामारी की स्थिति में आप विशेष अवसर प्रदान किया जाएगा। बस उसका जो मतलब कि डिसएडवांटेज ये होगा कि ऑनलाइन में जो प्रतिभाग करेगा उसका जो ऑनलाइन प्रतिभाग करेगा, परीक्षा में प्रतिभाग करने वालों को तुरंत ही मतलब परिणाम मिल जाएगा, लेकिन जो रह जाएगा वो विलंब होगा, मतलब उसको डिग्री प्राप्त करने में टाइम लग जाएगा, बस ये पॉसिबिलिटी होगी बाकी। ठीक है, फिर यहाँ पे एक बार फिर से कह रहे हैं कि बिंदु नंबर संख्या टेन ये कह रहे हैं कि कड़ाई से पालन आवश्यक है और इंटरनेट और पावर, वही बता रहे हैं कि इंटरनेट बहुत ही ज़रूरी है, वेबकैम एंड माइक्रोफोन ज़रूरी है और सुदृढ़ हेतु सलाह दी जाती है कि छात्र नियत समय पर अपना पेपर सबमिट करना होगा। यदि स्थिति में समय अवधि पर पंद्रह मिनट के पश्चात पेपर ऑटो सबमिट हो जाएगा। इन पंद्रह मिनट में आपको किसी प्रकार के उत्तर देने नहीं दिया जाएगा। ये नहीं है कि आप सोचो कि वन मान के चलो कि आपके पास डेढ़ ही घंटे हैं, क्योंकि आप एक घंटा तीस मिनट के बाद आप पेपर में उसे देख सकते हो, लेकिन उसमें कोई चेंज नहीं कर सकते हो कि कोई दूसरा क्वेश्चन बता दे और आप उन पंद्रह मिनट में टाप दो। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखना। और बढ़ते हैं तो लास्ट फाइनली आ चुका है कि कृपया ध्यान दें, यदि आप संपूर्ण परीक्षा के दौरान प्रॉक्टर की निगरानी रखी जा रही रखी जा रही होगी प्रॉक्टर के थ्रू, और आपकी कोई भी गतिविधि जो परीक्षा की सूचिता में बाधित करता है तो उस पर प्रॉक्टर द्वारा विश्वविद्यालय को सूचित कर दिया जाएगा, और जिसकी वजह से आप विश्वविद्यालय के यूएफएम के नियमों के तहत कार्रवाई कर सकती है और आपको परेशानी होगी, जिसकी वजह से लिखित चैट द्वारा संपर्क कर सकें। तो भैया जो भी करना तो पहले प्रॉक्टर से पूछ लेना, ऑनलाइन चैट करके देन करना। पानी वानी की बोतल भी रख लेना पास में, ताकि ये ना हो कि भाई पानी वानी प्यास लगे, पेपर कहीं टफ आ गया तो भाई दिक्कत हो सकती है ना। तो अभी तक जितने लोगों ने देखा है प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना है, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मिलते हैं अगले वीडियो में, जिसमें हम आ, अभी एक मैं सर्च कर रहा हूँ जिसमें क्या कहते हैं जो वी बॉक्स है उसमें क्या-क्या आपके पास खामियां हो सकती हैं और क्या-क्या उसमें नहीं करना है, ताकि आप पेपर देने से पहले उसको हर चीज़ को सेट कर सको, ताकि आप इजीली पेपर को कर सको। मिलते हैं, थैंक यू एंड जय हिंद।